मेनपुरी में एक रेटाइड फॉजी ने शराब के नशे में जम कर तांडव मचाया शराबी रेटाइड फॉजी पहले शराब के नशे में धुथ होकर एक दुकान पर पहुंचा और शराब पीने के लिए रुपए उधार मांगने लगा और जब ठेले वाले ने रुपए उधार देने से मना कर दिया तो उसने ठेले वाले पर अपनी लाइसेंसी पिस्टल से गोली चला दी इतना ही नहीं मौके पर पहुंची पुलिस पर भी रेटाइड फॉजी ने फाइरिंग कर दी पूरा मामला थाना कोतवाली के छोटी रिल्वे स्टिशन के पास का है जहां शराब के निशे में धूत एक रेटाइड फॉजी सबसे पहले एक जूस के ठेले पे पहुंचता है और ठेले वाले को कहने लग जाता है कि मुझे कुछ रुपे उधार दे दो मुझे शराब पी नहीं है लेकिन ठेले वाला रुपे देने से मना कर देता है जिसके बाद रिटाइड फॉजी का घुसा साथवे आसमान पर पहुंच जाता है और अपनी लाइसेंसी पिस्टल बाहर निकाल कर ठेले वाले पर तान देता है और फिर एक के बाद एक दो गोलियां चला देता है वो तो गनिमत रही कि गोली ठेले वाले को नहीं लगी गोलियों की आवास सुनकर पुलिस के जवान मौके पर पहुंचे तो शराबी रिटायर्ड फॉजी छट पर चढ़ गया और पुलिस पर भी एक के बाद एक तीन गोलियां चला दी जिसके बाद मौके पर भारी पुलिस बल पहुंच गया और शराबी को समझाने में चुट गया पुलिस बल को देख शराबी रेटाइड फॉजी घबरा गया और छट पर चढ़कर कूदने की धमकी देने लगा काफी देड़ तक पुलिस करमी शराबी को समझाते रहे लेकिन वो नहीं समझा जिसके बाद पुलिस के जवानों ने प्लैन बनाया और उसे बातों में उलज़ा दिया शराबी को बातों में उलज़ा कर दो पुलिस करमी पीछे के रास्ते छट पर पहुँचते हैं फिल्मी अंदाज में शराबी को पकड़ लेते हैं अब यह सीडी चालके गए हैं पीछे से कॉश्टेबल वगरा यह पैसे मांग रहे थो इसे दो शरुबाँ पीने के लिए यह दो सबस्साक इन ने इस दो सबस्क्राइब कि भाद को लेकर जवाब था यह सब्सक्राइब पीने के लिए प्लाइब स्क्रीन पर चल रही तस्वीरों में आप देख सकते हैं कि शराबी छट पर खड़ा हुआ है और पुलिस के जवान उसे नीचे से समझा रही है लेकिन वो कूदने की धमकी दे रहा है तस्वीरों में शराबी के पीछे दो पुलिस कर्मी भी दिख रहे हैं जो पहले पीछे के रास्ते से छट पर पहुंचते हैं और धीरे धीरे आगे आकर शराबी को पकड़ लेते हैं और फिर उसे नीचे लेकर आते हैं फिलाल पुलिस ने शराबी रेटायर्ड फॉजी को हिरासत में लिलिया है और उसकी लाइसेंसी पिस्टल भी जब्त कर ली है मैंनपुरी से पंजाब के स्री टीवी के लिए अफाकली की रिपोर्ट